नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि भाई आप जो है एक YouTube Channel बनाकर बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमको क्या चाहिए कि अपना जब हम कोई चैनल बनाएंगे तो हमको सेलेक्ट करनी होती है अपनी कैटेगरी। अब हमने कैटेगरी मान लो सेलेक्ट कर ली है तो सबसे बड़ा सिरदर्द होता है कि यार एक अच्छा सा YouTube Channel का नाम कैसे रखा जाए। तो मैं आज आपको कुछ एक तो टिप्स बताऊंगा कि आपको ना अपना नाम किस तरीके से रखना चाहिए, ठीक है। और एक आपको बहुत अच्छी ट्रिक और बताऊंगा जिससे कि आपको अपना चैनल का नाम ढूंढने में ना बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो आइए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि भाई आपको अपना YouTube Channel का नाम रखते समय किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि जब हमको अपना YouTube Channel का नाम रखना होता है तो हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। ऐसा नहीं कि जो मन में मर्जी आया वो नाम हमने रख दिया, क्योंकि जब भी कोई हमारी वीडियो को देखता है तो वो हमारे चैनल का नाम ही याद करता है कि यार मैंने वो वीडियो किस चैनल पर देखी थी। तो इसीलिए चैनल का जो नाम है बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपके चैनल को ग्रो करने के लिए। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है कि चैनल का उद्देश्य क्या है आपके और आपका चैनल किस विषय पर है, ठीक है। आपका चैनल जिस विषय पर भी होगा ना, आपको अपने चैनल का नाम उसी विषय को दर्शाते हुए रखना होगा। जैसे मान लीजिए आपका कोई चैनल रिव्यू का है तो आपके चैनल में कहीं ना कहीं रिव्यू का जरूर जिक्र होना चाहिए। या आपका चैनल मान लीजिए कुकिंग का है तो उसमें कहीं ना कहीं कुकिंग को दर्शाते हुए आपके चैनल का नाम होना चाहिए। अब दूसरी बात करते हैं सादगी और स्पष्टता। ऐसा नहीं है कि आपके चैनल का नाम आपने कुछ भी ऊट पटांग रख दिया हो, बहुत ही प्यारा सा नाम आपका होना चाहिए, सादगी भरा होना चाहिए। कहने का मतलब है कि जैसे बहुत से लोग बड़ा भारी नाम रख देते हैं, वो याद भी नहीं हो पाता है, है ना। तो चैनल का नाम बिल्कुल सरल होना चाहिए और स्पष्ट होना चाहिए, ताकि जो भी आपका सब्सक्राइबर है, आपकी वीडियो को पसंद करता है, वो आपके चैनल के नाम को आसानी से याद रख सके और उसको समझ भी सके, ठीक है। ऊट पटांग नाम नहीं होने चाहिए। अगला जो पॉइंट है वो है कि यूनिक और ओरिजिनल, ठीक है। एक ऐसा नाम चुने जो एकदम अलग हो, अद्वितीय हो और किसी अन्य चैनल के नाम से मेल नहीं खाता हो। बहुत से जो हमारे नए यूट्यूबर्स हैं वो क्या करते हैं, जैसे कि जो फेमस यूट्यूबर हैं उनके नाम से मिलता जुलता अपना नाम रख देते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा कहना यह है कि आप यूट्यूब पर क्यों आए हो? आपको फेमस होना है, आपको जो है अपने चैनल को ग्रो करना है, आपको अपनी नई पहचान बनानी है, तो फिर आपको किसी दूसरे का सहारा क्यों लेना है, ठीक है। मैं मानता हूँ कि अगर आप किसी दूसरे के चैनल का नाम लेते हैं, यूज़ करते हैं, तो हो सकता है कि आप जल्दी से ग्रो हो जाएं, लेकिन वो फिर आपकी पहचान नहीं बन पाता है। तो आपको अपनी पहचान बनाने के लिए ना अपना अलग से एक यूनिक नाम शुरू से ही लेके चलना होगा जो कि किसी से मेल ना खाता हो, क्योंकि कल को जब आपकी पहचान बनेगी तो लोग आपको उसी नाम से जाने, ये ना कहें कि यार ये तो उस नाम से जाना जाता था, इसने अपना नाम चेंज कर लिया। ऐसा नहीं है, शुरुआत से ही आपको अपना अलग से एक नाम लेकर चलना चाहिए, यानी कि अपने नाम को ही अपनी ब्रांड बनानी चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट है कीवर्ड का उपयोग, ठीक है। इसमें जो है क्या है कि जैसे मान लीजिए आप कोई नाम रख रहे हो और आपके चैनल पर मान लीजिए कोई टेक्निकल आप जानकारी देने वाले हैं, तो कोई कीवर्ड्स आप ऐसा ले सकते हैं जिसमें कि आपके चैनल का नाम आ जाए, ठीक है। यानी कि कीवर्ड्स का कहने का मतलब ये है कि जो सर्चिंग में आए, जिसको अगर मान लीजिए कोई सर्च करे, ठीक है, तो वो तुरंत सर्च में आ जाए। तो इस तरह के कीवर्ड्स से मिला के भी आप अपने चैनल का नाम बना सकते हैं, ठीक है। चैनल के नाम में कुछ उसके संबंधित कीवर्ड्स आप उपयोग करें जो कि आपके चैनल का जो विषय है उससे जुड़ी हुई होनी चाहिए। तो इस तरीके से भी आपको अपने चैनल का नाम रखना चाहिए। अगला जो पॉइंट है वो है कि लंबाई। बहुत से लोग ना चैनल का नाम बहुत लंबा कर देते हैं, तो वो भी सही नहीं है। आपको अपने चैनल का नाम बिल्कुल ठीक ठाक लंबाई में रखना चाहिए। ऐसा नहीं जैसे मान लीजिए मेरा चैनल का नाम है Digital Himanshu, अब मैं मान लीजिए इसमें और लंबाई बढ़ा दूं, दो चार शब्द और जोड़ दूं, तो वो फिर काफ़ी लंबा हो जाता है। तो दो शब्द या मैक्सिमम तीन शब्द काफ़ी होते हैं आपके चैनल के नाम के लिए, ठीक है। अगली बात करते हैं ब्रांडिंग के लिए उपयुक्त, यानी कि जैसे कि मान लीजिए आपका चैनल का नाम है, कल को आपकी पहचान बनती है, आपकी ब्रांड बनती है, तो उसी लिहाज से भी आपका चैनल अच्छा होना चाहिए, आपके चैनल का नाम जो भविष्य में अगर मान लो आप Instagram पर, फेसबुक पर उसको यूज़ करते हो तो एक ब्रांड हो जाएगी आपकी। क्योंकि जब आपकी पहचान बनती है ना तो जाहिर सी बात है यूट्यूब के बाद लोग आपको Instagram पर ही फॉलो करेंगे, आपको फेसबुक पर भी देखेंगे, तो आपका जो नाम है वो आप वहाँ भी यूज कर सको, इस तरीके का आपको नाम रखना चाहिए। अगला जो है पॉइंट वो है कि सोशल मीडिया हैंडल चेक करें, जो कि भाई आपको बता रहा था मैं कि सुनिश्चित करें कि जो चुना हुआ नाम है वो अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हो, ठीक है। यानी कि मान लो आपने कोई नाम तो रख लिया, वो यूट्यूब पर उपलब्ध है और आप मान लीजिए उसको Instagram पर यूज़ करना चाहते हो और वहाँ पर वो आपको सोशल मीडिया हैंडल नहीं मिल रहा है, तो इस तरीके से भी आपको जब नाम रखोगे ना तो उसको पहले ही आप जो है अन्य सोशल मीडिया पर जो है आप चेक कर लीजिए कि हमको वह नाम वहाँ पर उपलब्ध है, अवेलेबल है या नहीं है। अगला जो पॉइंट है वो है कि वही दर्शकों की सोच, यानी कि जो आपके सब्सक्राइबर हैं वो किस बारे में सोचते हैं। यानी कि आप जैसे मान लीजिए किसी भी टॉपिक पर आप वीडियो बना रहे हो, जी किस कैटेगरी का आपका चैनल है, तो उस कैटेगरी के जो दर्शक होंगे, जो सब्सक्राइबर्स होंगे, उनके मन में क्या सोच होगी, यानी कि जो उनको आकर्षित करे, ठीक है, अट्रैक्टिव लगे उनको, इस तरीके का भी नाम आपको अपने चैनल पर रखना चाहिए। तो अब मैं दोस्तों आपको कुछ उदाहरण बताना चाहता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपका चैनल टेक्नोलॉजी और गैजेट्स पर है, तो आप इस तरीके के नाम रखते हो, जैसे tech guru, gadget geek, digital innovator. तो ये कुछ नाम है जो यूनिक है, ज़्यादा लंबे भी नहीं है और आजकल ट्रेंड में भी है, ठीक है। ये मैंने नेट से लिए हैं, तो आप इस तरीके के नाम भी ले सकते हो। अब आप इसी के तरीके से और नाम कैसे यूज़ कर पाओगे, कैसे अपने चैनल का नाम रख पाओगे, आगे बात करेंगे उस बारे में। फिलहाल आपको और उदाहरण देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपका चैनल फूड और कुकिंग पर है, तो आप इस तरीके के नाम रखते हो, जैसे टेस्टी ट्रीट्स हो गया, फ्लेवर फीस्टा हो गया, क्यूलिनरी डिलाइट्स हो गया। ये देखो नाम मुझसे लिए भी नहीं जा रहे, लेकिन यूनिक नाम है। अगर आप इनको सर्च करोगे ना तो तुरंत मिलेंगे। और जैसे मान लो आपका चैनल एजुकेशन पर है, ट्यूटोरियल पर है, आप ये बनाना चाहते हो, तो इसमें आप एडू मास्टर रख सकते हो, लर्निंग हब रख सकते हो, ट्यूटोरियल टाइम रख सकते हो। ये भी एकदम यूनिक नाम है और ट्रेंड में है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका चैनल का नाम होना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ एक तरीका जिससे कि आप अपने चैनल का नाम आसानी से रख सकते हो, आपको मदद मिलेगी। कैसे? आप गूगल जेमिनी का यूज़ कर सकते हो। गूगल जेमिनी में जैसे ही मान लीजिए आप टाइप करोगे, मैंने कुछ कीवर्ड्स रखे हुए हैं, जैसे कि मान लो मैं पूछता हूँ इससे कि भाई हमको ये बताओ कि जो मेरा वाईटी चैनल है उसमें ब्लॉग कैटेगरी है, तो उसके लिए आप कोई नाम सजेस्ट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हो काफ़ी सारे नाम हमको यह बता देगा सर्च करके। यहाँ पर आप देख सकते हो कैची नाम बता देगा, डिस्क्रिप्टिव नाम हमको दे देगा, यूनिक नाम हमको दे देगा। तो यहाँ से आप आइडिया ले सकते हो। जेमिनी बहुत अच्छी चीज़ है, चैट जीपीटी की तरह है। चैट जीपीटी से भी आप पूछ सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारा चैट जीपीटी है, यहाँ से अगर हम पूछेंगे कि भाई वाई चैनल जो हमारा कोई ब्लॉग कैटेगरी है उसके लिए आप नाम बताइए, तो यहाँ पर यह भी हमको ढूंढ कर दे देगा। आप देख सकते हो पंद्रह नाम इसने एक सेकंड में हमको दे दिए कि भाई इससे इसमें थोड़ा सा फेरबदल करके इससे मिलते जुलते नाम जो है आप रख सकते हो। तो यहाँ से आप आइडिया ले सकते हैं, आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस फटाक से अपना एक अच्छा सा नाम आप रख लीजिए। एक और तरीका है वो बताता हूँ। जैसे कि आप मोबाइल में व्हाट्सअप यूज़ करते हो, ठीक है, तो व्हाट्सअप ने भी जो है अपना मेटा एआई लॉन्च कर दिया है। इसमें जैसे आप देख सकते हो एक रिंग सी आपको देखने को मिलेगी, आपके मोबाइल पर भी आपको शायद देखने को मिले, और यहाँ पर आप देख सकते हो डेस्कटॉप ऐप पर भी यह आपको मिल जाएगी। इसमें भी अगर आप पूछेंगे व्हाट्सअप से कि भाई Y T channel name for blog category, तो यहाँ पर यह भी आपको कुछ यूनिक नाम दे देगा। देखो पंद्रह नाम इसने दे दिए हैं, पांच नाम इसने हिंदी में दे दिए हैं। तो यहाँ से जो है दोस्तों आप आइडिया ले सकते हो कि भाई हमको किस प्रकार का अपने चैनल के लिए नाम रखना सही रहेगा। तो व्हाट्सअप ने भी जो है दोस्तों अब अपना मेटा एआई लॉन्च किया है और इससे आप अपने चैनल का नाम ही नहीं, अपने चैनल का डिस्क्रिप्शन भी पता कर सकते हैं। जैसे कि मुझको मान लो अपने इसी चैनल का डिस्क्रिप्शन चाहिए, ठीक है, तो मैं इससे पूछता हूँ व्हाट्सअप से ही कि भाई मेरा ये चैनल है Digital Himanshu और इसके लिए आप मुझे एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन दे दो, ठीक है। तो ये देखो आप मेरे चैनल के लिए बहुत अच्छा सा डिस्क्रिप्शन तैयार करके दे देगा। यानी कि चैट जीपीटी और आपका जो है जेमिनी हुआ उससे भी अच्छा है आपका ये व्हाट्सअप मेटा एआई, और यह बहुत काम की चीज़ है। इसके लिए आपको अलग से कोई एप्लीकेशन भी डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने व्हाट्सअप में ही यह सारी चीज़ें जो है आप पता कर सकते हो, अपने चैनल का डिस्क्रिप्शन, अपनी वीडियो का डिस्क्रिप्शन, अपने चैनल का नाम, ठीक है। तो काफ़ी सारी आपको हेल्प हो जाती है। वो पहला ज़माना नहीं है कि जब हमारे जैसे यूट्यूबर्स को बहुत मेहनत करनी होती थी कि यार क्या हम लिखे डिस्क्रिप्शन में, किस तरीके से चैनल का नाम बनाएं। तो आज तो दोस्तों आपको काफ़ी सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी दे रही है, तो इनका फ़ायदा उठाइए और आज ही अपना एक बेहतरीन चैनल नाम सोचकर अपना चैनल स्टार्ट कीजिए। कोई भी अगर आपको हेल्प चाहिए होगी तो हमारी जो सीरीज़ है ये यूट्यूबर्स के लिए, इसमें आप जुड़े रहिए, इसको आज ही वॉच लिस्ट में डाल लीजिए। इसमें आपको लगातार नई नई वीडियोस मिलेंगी, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको यहाँ पर सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलते हैं किसी और बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।